Hello and welcome back to Asset Guide YouTube channel. आज के इस वीडियो में हम देखेंगे कि inflation Rate जो आया है निकलकर उसका क्या, Stock Market पर क्या इंपैक्ट पड़ा है, सरकार के क्या स्ट्रिक्ट निर्देश हैं RBI को, और RBI किस तरीके से नेक्स्ट स्टेप लेने वाला है जिससे कि इंटरेस्ट रेट को कम करा जा सके, और उसने क्या स्टेप लिया है और किस तरीके से inflation को कम किया जाएगा ताकि बाजार में स्थिरता बनी रहे। तो hello and welcome back to Asset Guide YouTube channel. आज के इस वीडियो में हम जो है Stock Market से रिलेटेड और inflation डाटा से रिलेटेड डिस्कशन करेंगे, लेकिन उससे पहले अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो subscribe करें और बेल नोटिफिकेशन को प्रेस करें ताकि आपको आने वाली सभी वीडियो के नोटिफिकेशन मिलते रहें, और ये बेल का आइकन जो रहेगा वो दबा लें, इसी से आप नोटिफिकेशन ले पाएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो और सबसे पहले देख लेते हैं आ, किस तरीके से inflation का डाटा आया है और ये मार्केट को इम्पैक्ट कर रहा है। सारी चीज़ें देखेंगे डिटेल में। सबसे पहले बात कर लेते हैं inflation के डाटा की। तो inflation का जो डाटा आया है वो कहीं ना कहीं थोड़ा सा दुखी करने वाला आया है एक तरीके से देखा जाए तो। यहाँ पर 5.49% सितंबर में बढ़ गया है, यानी कि inflation Rate जो है वो बढ़ गई है सितंबर में, और ये बढ़कर जो है 5.49% हो गई है। अगर ये इतना इंपॉर्टेंट क्यों है? क्योंकि आर जो गवर्नमेंट है, गवर्नमेंट की तरफ से जो गाइडलाइंस हैं वो 4 परसेंटेज inflation होना चाहिए, और यहाँ पर कुछ कंडीशन में इसको प्लस माइनस टू किया गया है, तो 4 प्लस टू यानी कि हो जाता है 6, और ये है 5.49, मतलब लगभग इसको टच करने वाला है। तो ऐसी कंडीशन में कहीं ना कहीं गवर्नमेंट की जो नीति है वो फेल हो जाती है, तो इसीलिए ये ज़्यादा चौंकाने वाला जो है रिजल्ट है। अब चलिए इसका डाटा जो है वो किस तरीके से बढ़ा है, पहले क्या था। तो अगर हम बात करें सीपीआई कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स की, तो सितंबर 2024 में ये जो बढ़कर आया है, सितंबर का जो डाटा आया है, देखिए अभी चल रहा है अक्टूबर, तो सितंबर में ये डाटा कैलकुलेट हुआ है, अक्टूबर में हमें देखने को मिला, तो ये 5.49% आया है। अगर हम इसकी बात करें अगस्त में कितना था, तो अगस्त में ये जो डाटा था वो 3.65% था। तो यहाँ पर अगर देखा जाए तो 2.02% की इसमें बढ़त हुई है, जो कि इतनी नहीं होनी चाहिए थी, यानी कि ये उम्मीद से ज़्यादा की बढ़त हुई है। अब अगर हम बात करें इसी डाटा के फूड इंडेक्स जो inflation है, यानी कि अगर हम बात करें फूड बास्केट inflation की, तो वो सितंबर के महीने में बढ़कर 9.24 हो गई है, जो कि ये हो गई है फूड इंडेक्स जो है वो 9.24 हो गई है, 9.24, और ये अगस्त में जो थी वो 5.66% थी। तो इतना जो है यहाँ पर चेंजेस आया है। अब जब inflation बढ़ी है तो टेंशन तो बढ़ेगी, और जब टेंशन बढ़ती है तो कहीं ना कहीं उसका इम्पैक्ट हमें नेक्स्ट डे Stock Market पर देखने को मिलता है, इंडेक्स पर देखने को मिलता है। तो चलिए इंडेक्स पर क्या है वो देखेंगे, लेकिन सबसे पहले हम और जो इम्पोर्टेंट पॉइंट है उनको भी यहाँ पर रखेंगे। एक और मैं जाते जाते बात बता दूं कि inflation का जो डाटा आया है और इसमें जो इतना इंक्रीमेंट हुआ है वो ज़्यादातर फूड प्राइस से आया है। आप देखेंगे कि ग्रीन वेजिटेबल्स हो, चाहे, चाहे दालें हों, चाहे चावल हो, हर एक चीज़ का जो, चाहे ऑयल हो, सब हर एक चीज़ का रिफाइंड ऑयल, सब हर एक चीज़ का प्राइस जो है अभी कई गुना बढ़ा हुआ है, तीन से चार गुना। यही रीज़न है कि inflation का डाटा केवल फूड प्राइस की वजह से ही बढ़ा है। तो ये एक बोनस पॉइंट आपके लिए था। अब चलिए हम देख लेते हैं कि गवर्नमेंट की गाइडलाइंस क्या हैं। वैसे तो हम इसका डिस्कशन कर चुके हैं, लेकिन जो डाटा 5.5.49% आया है, ये डाटा कितना सही है कितना गलत, तो हमें पता होना चाहिए कि कितना मान्य है जिसके हिसाब से ये होगा। तो 4 प्लस माइनस टू inflation अगर रहती है तो inflation की जो रेट है वो कम से कम दो परसेंट और ज़्यादा से ज़्यादा छः परसेंट, तो ये इतना रहना चाहिए, दो से छः के बीच ये रहना चाहिए। लेकिन अभी क्या है कि ये 5.49 यानी कि अपने हाई की तरफ पहुंच रहा है। तो यहाँ पर inflation का मतलब यहाँ पर महंगाई जो है वो बढ़ी हुई है। जब महंगाई बढ़ी हुई है तो कहीं ना कहीं उससे सरकार की छवि पर इम्पैक्ट पड़ता है, सरकार को उसमें दिक्कत होती है कि लोग कहते हैं कि भाई सरकार ने महंगाई बढ़ा रखी है। तो इसीलिए सरकार RBI को ये गाइडलाइंस देती है कि आपको कहीं ना कहीं इन इंटरेस्ट रेट के हिसाब से इन चीज़ों को मैनेज करना है, जिससे कि लोगों को ज़्यादा महंगे सामान परचेज ना करने पड़े और उन्हें कहीं ना कहीं, देखिए मैं यहाँ पर बड़ी सिंपल लैंग्वेज में बता रहा हूँ ताकि आपको समझ में आए। तो inflation को चार परसेंट पर रखने के लिए सरकार जो है RBI को गाइडलाइंस देती है कि आप जो है इंटरेस्ट रेट कम करो या बढ़ाओ इस टाइप से, तो वो उस चीज़ को रेगुलेट करते हैं। लेकिन आज हम बात करते हैं पहले की जब inflation रेट इतना बढ़ा हुआ है, लगभग अपने हाई के पास हम इसको देख रहे हैं, हाई के पास ये तब था, तो इससे मार्केट पर क्या इम्पैक्ट पड़ा? मार्केट पर इम्पैक्ट पड़ना ऑब्वियसली बात है, पड़ता ही है। तो देखिए निफ्टी फिफ्टी का हम चार्ट देख लेते हैं। निफ्टी फिफ्टी की बात करें तो यहाँ पर पच्चीस हज़ार से ऊपर हमें पच्चीस हज़ार पिछहत्तर पर जो है मार्केट आज बंद होता हुआ दिखाई दिया। लेकिन यहाँ पर बात करें तो सत्तर पॉइंट की गिरावट हमें देखने को मिली, लगभग पॉइंट टू परसेंट, लगभग पॉइंट टू एट परसेंट का यहाँ पर हमें निगेटिव इसमें मार्केट जो है देखने को मिला। काफ़ी शार्प गिरावट सुबह के टाइम I थी, लेकिन यहाँ पर सस्टेन किया और बाद में जो है मार्केट हमें पच्चीस हज़ार के ऊपर ही क्लोज करता हुआ दिख रहा है, जो कि एक अच्छी बात है अपने आप में। और ये बात अच्छी क्यों है, क्योंकि यहाँ पर मैं आपको बताऊंगा ये जो पच्चीस हज़ार के ऊपर क्लोज क्यों हुआ है, क्योंकि RBI की तरफ से हमें एक नोटिफिकेशन मिल भी गया है और ये नोटिफिकेशन इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, जो अभी पहले RBI ने repo rate के बारे में बात की थी, इंटरेस्ट रेट जो अनचेंज रखा था उसमें उसने एक स्टेप लिया है। तो उसके बारे में हम वीडियो के आगे बात करेंगे कि RBI अब इंटरेस्ट रेट को कितना कम कर रहा है। RBI को ये inflation जो है छः परसेंट ना पहुंच जाए इसलिए उसको repo rate कम करने पड़ेंगे, इंटरेस्ट रेट कम करना पड़ेगा। सेंसेक्स भी देख लेते हैं चलते चलते। तो सेंसेक्स भी अगर हम बात करें तो माइनस के एक सौ बावन पॉइंट नीचे गिरता हुआ नजर आया। हालांकि इसमें ज़्यादा मूवमेंट नहीं रहा, यहाँ पर ये साइडवेज ही रहा।
तो और उसके बाद भी यहाँ पर एक अच्छी बात यह है कि हमें एट द एंड क्लोजिंग जो है इक्यासी हज़ार आठ सौ बीस पर देखने को मिली, यानी कि ये भी इक्यासी हज़ार आठ सौ की सपोर्ट से ऊपर ही हमें बंद होता हुआ नजर आया। तो ये भी एक अच्छी बात रही कि मार्केट टूटा नहीं, रीज़न कहीं ना कहीं हम आप देखेंगे। अभी बैंक निफ्टी तो अभी वीकली ऑप्शन से कॉन्ट्रैक्ट हटने वाले हैं, तो हम एनएसई और बीएसई दोनों के डाटे की बात कर रहे हैं। अब चलिए बात कर लेते हैं RBI कैसे मैनेज करेगा, उसके बाद ही आपको चीज़ें समझ में आएगी। तो RBI देखिए क्या करता है, RBI इंटरेस्ट प्रोवाइड करता है बैंक को और बैंक जो है आगे इशू करता है पैसा पब्लिक को। तो RBI यहाँ पर इंटरेस्ट लेता है, यहाँ पर RBI इंटरेस्ट लेता है और बैंक जो है इंटरेस्ट प्लस लेता है, यानी कि जितना इंटरेस्ट RBI यहाँ पर बैंक को देगा, जैसे मान लो बैंक अभी देता था 8.45% पर और बैंक देता था उसको आगे 12% पर, तो अब पब्लिक को जो है 12% देना पड़ रहा था। अभी क्या है, RBI इसको कैसे मैनेज कर सकता है, तो RBI इसको मैनेज कर सकता है, RBI अपने इंटरेस्ट रेट कम करेगा। हालांकि अभी जो RBI की रिपोर्ट आई थी उसमें उन्होंने कम नहीं किए। तो RBI अगर इसको कम कर दे, लेस कर दे, तो यहाँ पर बैंक भी उसको लेस करेगा और जब लेस करेगा तो कहीं ना कहीं पब्लिक पर बर्डन कम होगा और बर्डन कम होने की वजह से यहाँ पर महंगाई की जो दर है वो कम होगी और लोग कम ब्याज देंगे तो उनको ज़्यादा पैसा बचेगा, कम इंटरेस्ट यानी कम ब्याज देना पड़ेगा। तो इस तरीके से RBI इसको मैनेज करता है। अभी हमें RBI की तरफ से एक और लेटेस्ट अपडेट देखने को मिला है कि जो पहले इंटरेस्ट रेट था वो 8.45% था, अभी RBI ने इसको 25 बीपीएस से 25 बीपीएस से घटा दिया है और अभी जो इंटरेस्ट रेट है इस मंथ में ये चेंज हो गया है 8.20, ये हमें देखने को मिला है। तो देखिए कल हमें inflation बढ़ी हुई मिली जिसकी वजह से मार्केट आज थोड़ा सा डाउन रहा। आज हमें इंटरेस्ट रेट इंटरेस्ट रेट जो है वो कम देखने को मिला है, कम हुआ है। तो कल मार्केट किस तरीके से बिहेव कर सकता है ये भी एक समझने वाली बात है। तो वीडियो के हर एक पॉइंट को आपको समझना चाहिए और ध्यान से बने रहेंगे तभी सारी चीज़ें समझ में आएंगी। तो ये तो था पूरा RBI इसको कैसे मैनेज करेगा, आज के मार्केट पर क्या इम्पैक्ट पड़ा। I hope आपको सारी चीज़ें एक एक करके समझ में भी आ गई होंगी। चलिए अब आप यहीं तक आ गए हैं तो ये देखिए कि आपने इस चैनल को subscribe किया है या नहीं। अगर आपके सामने कुछ ऐसा subscribe का बटन आ रहा है Asset Guuide पर तो उस बटन को प्रेस कर लें। यहाँ पर फिर आपको एक बेल नोटिफिकेशन दिखाई देगा, उसको भी दबा दें ताकि आपको आने वाले वीडियो के नोटिफिकेशन मिलते रहें। और ये बिल्कुल फ्री है, इसमें कोई पैसा नहीं लगता। आप अगर एड फ्री कंटेंट देखना चाहते हैं तो ज्वाइन के बटन को क्लिक कर लें। यहाँ पर आपसे 10-20 रुपये जो भी लगेंगे और आप यहाँ से बिना ऐड के वीडियो देख सकते हैं। इसके साथ साथ वीडियो आपको पसंद आई है तो लाइक कर दें और इसको, इस इन्फॉर्मेशन को दूसरे लोगों तक भी पहुंचाना चाहते हैं तो शेयर कर दें। और कोई डाउट है या आप कुछ अपनी राय सजेशन देना चाहते हैं तो कमेंट भी कर सकते हैं। तो चलिए यही था आज का वीडियो, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए अपडेट के साथ। तब तक के लिए कीप वॉचिंग Asset Guuide.